Welcome back again in another video of Gaming Hackx. तो यार आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा how you can make thumbnail on Android device using Pixel Lab। तो आज Pixel Lab का फुल tutorial दूंगा, मैं बता दूंगा कि आप बिल्कुल ऐसे thumbnail कैसे लगा सकते हैं, बहुत ही आसान सा है। तो वीडियो पूरा देखिएगा, ज़्यादा लंबी नहीं हो सकती, हो सकता है बड़ी हो जाए, तो अगर आप पूरा देखेंगे, बड़ी वीडियो पूरी देख लेंगे तो शायद आपकी मदद हो जाए और आप thumbnail लगा पाएँ अच्छी अच्छी अपनी वीडियोज़ पर। और अगर आप इस चैनल पे न्यू हैं तो नीचे आके सब्सक्राइब रेड बटन जो है उसको वाइट कर दें, क्योंकि मेरी वीडियोस 50 प्लस परसेंट जो है लोग वो not subscribe देखते हैं और बाकी जो है वो सब्सक्राइब कर देखते हैं। तो यार सब्सक्राइब करें ना, देर किस बात की, और लाइक करें नीचे जाके, और चैनल पे कमेंट कर दिया करें कि आपको किस चीज़ पे टॉपिक, मतलब किस टॉपिक पे वीडियो आनी चाहिए, और सजेस्ट किया करें कि किस टॉपिक क्या कहते हैं वीडियो कैसी थी और क्या बनाना चाहिए, अब आगे क्या बनाएं। और अब जो मैं आपको बता रहा हूँ कि आप मेरी नीचे सोशल मीडिया के लिंक्स हैं डिस्क्रिप्शन में आके चेकआउट करें। और क्या कहते हैं मैं INSTAGRAM पे, INSTAGRAM पे आप फॉलो कर सकते हैं। INSTAGRAM पे मैं दे रहा हूँ क्या कहते हैं थंबनेल्स बना बना के, gaming hackx में मेरी INSTAGRAM की क्या कहते हैं वो होगी, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक होगी, तो आप जाके ज़रूर चेकआउट करें। मैं thumblnail बना रहा हूँ, गेमिंग जिनका न्यू चैनल है उनके लिए बना रहा हूँ, वैसे भी ले सकते हैं आप, बस डिस्क्रिप्शन में क्रेडिट दे देगा। तो बस वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना टाइम लगाए। Here we go.
तो भैया अब मैं आपको बताता हूँ आपको करना क्या है। आपको सबसे पहले अपना जब आप PixelLab खोलेंगे तो आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, बहुत ही आसान सा है, तो आप इसको आराम से अपनी बना सकते हैं। तो सबसे पहले जब आप PixelLab download करके खोलेंगे ना, लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, जाके do check it out और जाके इसको इंस्टॉल करें तो कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो सबसे पहले आपको जो ऊपर तीन डॉट दिख रहे हैं आपको उस पर क्लिक करना है और यहाँ आपको जो है ये जो पूरा है इस पर एक्सपोर्ट जब आप करेंगे तो आपकी वीडियो जो है वो हो जाएगी। लेकिन अभी हमें करना है इस पर बनाना है, तो हम इमेज साइज़ करेंगे, thumblnail पे के लिए हम करना है तो हम इस पर क्लिक करेंगे जो कस्टम वाली जगह है। इसके जो छोटा सा एरो है ना, मैं आपको दिखा देता हूँ, ये जो छोटा सा है आप इस पर क्लिक करें। इस पर क्लिक करेंगे आप बहुत ढेर सारे दिखा जाएंगे, लेकिन हमें चैनल की यूट्यूब, यूट्यूब का thumblnail बनानी है तो आप इस पर क्लिक करें। ये आगे इसकी रेजोल्यूशन, और अब आप इसको ओके करें तो ये पूरा जो है ये आपकी यूट्यूब thumblnail के लिए बन चुका है। तो अब हम आते हैं क्या कहते हैं आप इस पर करना क्या है, ऊपर प्लस वाला निशान देख रहे हैं आप, इस पर आपको क्लिक करना है, फ्रॉम गैलरी में जाना है, यहाँ से कोई भी अपनी इमेज उठा लेनी है, कोई भी बैकग्राउंड, सारे बैकग्राउंड अगर आप यूट्यूब पे सर्च करें, ओ गूगल पे सर्च करेंगे तो मेरा एक बैकग्राउंड मैंने उठाया, ये भी मैंने गूगल से ही उठाया है। अगर आपको वो गूगल से उठाएं तो आप गूगल पे लिख दें बैकग्राउंड फॉर यूट्यूब thumblnail, आपके पास ढेर सारे आ जाएंगे, आप अपनी मर्ज़ी से उठा सकते हैं कोई। तो मैं आपको उसका आप कह, कह रहा हूँ कि आप खुद उठा सकते हैं, मैं कुछ नहीं दे रहा आपको। तो बस ऐसे कुछ आ जाएगा आपके पास, आपकी मर्ज़ी, आपको जौन सी भी उठानी है गूगल में से, आपको जो अच्छी लग रही है वो आप उठा लें। मैंने ये उठाई है क्योंकि मुझे अच्छी लग रही थी, और आप इसको लॉक लगा दें। मैं आपको एक मिनट दिखा देता हूँ। ऐसे इसको इस पर क्लिक कर रहे हैं आप लोग, ये जो मैंने आपको बना के दिया है इस पर आप क्लिक करें, ये जो ऊपर है ना, ये इस पर क्लिक करना है आपको, इस पर क्लिक करना है। फिर ये जो आपको लॉक दिख रहा है ना, ताला टाइप, इसको आपने लॉक कर देना है। फिर ये हिलेगी नहीं आपकी तस्वीर आराम से। फिर फिर आपको जाना है ये प्लस वाले निशान पे दोबारा से, फ्रॉम गैलरी, यहाँ आप जाएंगे तो आपने अब आपको ये जो इमोजी दिख रहा है आपको, ये डैब वाला, ये भी मैंने गूगल से उठाया। आप लिख दें इमोजीज पीएनजी और आपके पास ढेर सारे इमोजीज आ जाएंगे। तो आप अपनी मर्ज़ी से आपको जो पसंद है आप वो इमोजी उठाएं, बट उसके पीछे वाइट बैकग्राउंड होना चाहिए, वरना जो है ये वाइट बैकग्राउंड नहीं हटाएगा। तो फिर आपको क्या करना है, जो बीच में ऑप्शन दिख रहे हैं आप, इसमें आपको जाना है और यहाँ इरेज कलर का एक ही ऑप्शन आप देख रहे हैं, इस पर आपको क्लिक करना है और इसे इनेबल कर देना है। आप देख सकते हैं साइड से ये सब कुछ हट गया है, मतलब वाइट कलर, मतलब ये जो वाइट कलर होता है ना, ये उसको हटा देगा। तो अब जो है आपको वाइट कलर आप ऐसे करके हटा सकते हैं, बहुत आसान है। और अब आप इसको टिक कर दें। टिक करने के बाद यहाँ आपकी जो शेडो वेडो जो चीज़ें हैं ना, ये आपकी बहुत बहुत ज़रूरी हैं। इससे आपकी यूट्यूब की जो, जो वो होती है ना, क्या कहते हैं, क्या कहते हैं उसे यार, पीछे इसके साइड पे जो आता है ना, ये देखें, अगर आप ये वाइट कर दें तो बहुत इसको जो है ना अच्छा फील आएगा इसमें, और जो जो है ना अट्रैक्टिव सी लगेगा ये इमोजी। तो आप इसे ज़रूर यूज़ करें, आपके पास बहुत अच्छी चीज़ है। और क्या कहते हैं, मैं आपको अब आगे इसके और ऑप्शंस भी दिखा देता हूँ कि आपको करना क्या है। अच्छा, ये आप इस शेडो देख रहे हैं, ये भी एक बहुत काम की चीज़ है। आप इसको खोलेंगे तो ये देखें हल्का हल्का आपको नज़र आ रहा होगा शेडो आया है कुछ वीडियो में, तो आप ये देख सकते हैं। और इसकी था ये जो है डैब वाला, इसके कोने कोने पे हल्का वाइट वाइट सा आप वो बैकग्राउंड भी देख रहे हैं। और यहाँ इरेज़र से आप जो है ना, आप अपनी मनपसंद से जगह हटा सकते हैं कि आपको कौन सी जगह जो है हटानी है, तो आप इरेज़र से भी हटा सकते हैं। और एक अलग इरेज़र की ऐप है, आप उससे भी हटा सकते हैं, मैं आपको नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दूंगा। अच्छा, आप अब इसको इनेबल करेंगे, ये स्ट्रोक है, इसको इनेबल करके इसमें जो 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 आपको कलर अच्छा लगता है आप वो कलर ले लें, ओके। और ये है एम्बॉस। एम्बॉस जो है वो आपकी जो इमोजी है इसमें हल्का सी ब्राइटनेस लाएगा, तो ये आपके ऊपर आप करना चाहें नहीं करना चाहें, this is up to you. अच्छा, तो अब हमारी ये इसने हमें हमें फिर क्लिक करना है इस पर, और इस पर भी हमने ताला लगा देना है ताकि ये भी हिले नहीं। इस पर भी ताला लग गया। अब आपको दोबारा जाना है प्लस के निशान पे, सही है, प्लस के निशान पे जगह है आप फ्रॉम गैलरी का एक ऑप्शन है, फ्रॉम गैलरी के ऑप्शन पे आप क्लिक करें। फिर आपको एक PixelLab दिख रहा है, इसको आपको गोल कर देना है। एक मिनट, ये मेरा गलती से गलत खुल गया शायद, इसको मैं पहले कैंसिल कर दूं। अच्छा, फिर आप, मैं आपको फिर से बताता हूँ, प्लस में जाना है, फ्रॉम गैलरी के ऑप्शन में जाना है, जहाँ आपने सेव करी है वहीं जाना है।
Pixel Lab में जो गोला देख रहे हैं आप, इस पर आपको क्लिक कर देना है राइट के कोने पे, तो फिर ये ऐसा कुछ हो जाएगा गोला। वरना अगर आप इसका कलर में हटाएंगे तो इसका बीच जो पी है ना उसमें भी वाइट है तो कलर हट जाएगा। अगर आप इरेज करना चाहते हैं तो हाँ आप कर सकते हो। यहाँ स्ट्रोक में जाएँ आप, थोड़ा सा इसमें भी हम फिनिशिंग ले आएँ। अच्छा, यहाँ आप कोई सा भी कलर दे सकते हैं, आपकी ये मर्ज़ी है। मैं हमेशा वाइट, ब्लैक और ब्लू का कॉम्बिनेशन ज़्यादा देता हूँ, तो आप ये कर सकते हैं। अच्छा, ये शेडो है, शेडो इसमें भी आप कुछ कोई भी कलर दे सकते हैं। मतलब आपकी जो कलर कॉम्बिनेशन होगी ना वही आपकी वीडियो को थम वीडियोस की thumbnail को बहुत अट्रैक्टिव बनाएगी। तो कलर पे बहुत ज़्यादा फोकस दिया करें आप लोग। इसको भी हमने थोड़ा सा ब्राइट कर दिया और साइड पर थोड़ी सी एक लाइन आती है वाइट सी, वो आप देख सकते हैं वीडियो में। और इसको भी हम लॉक कर देंगे, ठीक है। अब ये दोनों चीज़ें हो गई हमारी। अब सब बोलेंगे कि टेक्स्ट टेक्स्ट कैसे लिखें और टेक्स्ट आते हैं वो कैसे लिखें, दोनों चीज़ें तो हमारी हो गई, हमने लगा ली। आपको इसे भी अपने इमोजी लगा सकते हैं। यू अगर आप गूगल पे लिखें इमोजीज पी एन जी, ढेर सारे ऑप्शन आए, ढेर सारे इमोजीज आएंगे वाइट बैकग्राउंड वाला, लेकिन आपको चूज़ करना है। अच्छा, अब टेक्स्ट पे आओ। टेक्स्ट पे आने के बाद आपको एडिट दिख रहा है, आपको इस पर क्लिक करना है और कोई सा भी टेक्स्ट लिखना है। और जो ऊपर टी टी का ऑप्शन है ना, मैंने तो क्या कहते हैं, आप कैप्स लॉक खोल के अगर आप उसमें कर रहे हैं, लेकिन अगर आप इसमें ही कर रहे हैं तो उसको क्या कहते हैं, इसके वर्ड सारे ऊपर मतलब क्या कहते हैं लॉन्ग करके इसको ऐसे लिख दें, बड़े करके वर्ड्स लिखें। बड़े करके आप वर्ड्स लिखेंगे तो और भी खूबसूरत लगेंगे, तो आप बड़े करके ही वर्ड्स लिखें और इसको तकरीबन इतना कर दें और थोड़ा सा इसको बड़ा करें जब तक हमारे क्या कहते हैं फ़िक्स नहीं हो जाता। अब अब हमने कर लिया, थोड़ा बहुत फिक्स हो रहा है। कलर पे गए, आप कलर कोई सा भी चूज़ कर सकते हैं, बस ये इसमें इसका कलर चेंज हो जाएगा, ये जो वर्ड लिखे हुए हैं, लेकिन मैं वाइट रखता हूँ। वाइट बहुत अच्छा कलर होता है अगर आप उसके साथ स्ट्रोक व्रोक का। अच्छा, ये अगर आप फ़ॉन्ट्स में जाएँ तो मेरी, मैं जो आपको बता रहा हूँ फ़ॉन्ट, सबसे अच्छा फ़ॉन्ट आपके लिए मीम फ़ॉन्ट है, ये जो Pixel Lab में है। अगर आपके पास कोई डाउनलोड नहीं है फ़ॉन्ट तो मीम फ़ॉन्ट यूज़ करें अपनी thumbnail के लिए, बहुत ही अच्छा और अट्रैक्टिव ये लगता है। तो मीम फ़ॉन्ट ज़रूर यूज़ करें। मैं भी मीम फ़ॉन्ट ही यूज़ कर रहा हूँ अब, क्योंकि बहुत ही कोई अच्छा लग रहा है और आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा लग रहा है। अगर आप इसमें थोड़े से stroke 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 shadow emboss का कॉम्बिनेशन दें तो बहुत ही खूबसूरत लगता है। अच्छा, अब आपको जाना है, ये बैकग्राउंड का एक ऑप्शन है, आप ये देख सकते हैं, मैं आपको फिर दिखाता हूँ। ये जो बैकग्राउंड का है, इसमें जो है अगर आपको अपनी वीडियो में बैकग्राउंड लाना है तो बहुत आसान है। ऐसे करें कोई सा भी बैकग्राउंड दे सकते हैं, इसमें भी आपके लिए कलर जो है उन्होंने दिए हुए हैं आपको। अच्छा, ये जो है ये आपकी लाइन बताएगी आप लाइन कितनी लंबी करना चाहते हैं कितनी नहीं। तो मैं जो है इसमें नहीं करूँगा, तो आप ये लाइन अपनी देख लेगा। और क्या कहते हैं, ठीक, how to make attractive ये मैंने बना लिया था। और अब जाना है स्ट्रोक, सही। अब काम जो है वो स्ट्रोक का है। स्ट्रोक में जो है आपको बहुत ही कोई अच्छा कलर कॉम्बिनेशन देना है और स्ट्रोक की जो विड्थ है ना, आप उसको थ्री रखें या टू रखें, फोर नहीं रखें, वैसे आपकी मर्ज़ी है आपको कितना, लेकिन ज़्यादा वो अजीब सा हो जाएगा, इसलिए आप थ्री या टू पे डन है। तो आप इसे भी इनेबल करें शेडो को।
शेडो कोई सा भी दे दें आप बहुत, लेकिन शेडो ज़्यादा अट्रैक्टिव वाइट ही होगा या ब्लैक ही होगा, लेकिन वो कलर के ऊपर आप कौन सा आपके अगर कलर कॉम्बिनेशन आपका अच्छा है तो आपकी वीडियोस और अट्रैक्टिव लगेंगी, तो इट्स अप टू यू. अच्छा, ये भी आपने ऑन कर देना है। एम्बॉस, एम्बॉस का सीन बहुत हल्का है, इसमें एम्बॉस इसमें ओपन नहीं करेगा। इसमें आप ओपन करें ये three D text, three D text ये आप डेप्थ में जाएंगे तो ये पीछे से थ्री डी जो है थ्री डी थोड़ा सा टेक्स्ट लगेगा, तो ये आपके ऊपर है, ज़्यादा थ्री डी नहीं कर देगा वरना वो अजीब सा लगेगा, तो थोड़ा बहुत करेगा। यहाँ से डार्कन बता रहे हैं कि आपको उसको इतना डार्कन करना है। ये रोटेशन है कि आपने अपनी वीडियो की रोटेशन कैसे रखनी है, थोड़ी सी आप टेढ़ी रख देगा रोटेशन। हाँ एक मिनट में बता देता हूँ, एक बस इतनी थोड़ा बहुत आपने रोटेशन को जो है वो चेंज रखना है ताकि वीडियोस थोड़ी और अट्रैक्टिव लगें और जो है जो व्यूअर्स हैं वो आपकी थंबनेल देख के थोड़ा सा अट्रैक्ट हों और आएँ। अच्छा, ये भी है कुछ सीन, ये आपकी क्या कहते हैं, ये भी क्या कहते हैं रोटेट का ऑप्शन है, इसमें आप अपनी वीडियोस को रोटेट आगे ऊपर नीचे हर जगह कर सकते हैं। वो वहाँ भी हो गया था लेकिन इतनी बड़ी बात नहीं है। तो थोड़ा सा आपको जो है ना बिल्कुल आपको ऐसी रखना है। और अब आपको अपने इमोजीज हल्के से साइड पे करने हैं क्योंकि वो हाँ बस इसको ऐसे करना है और इसको ऐसे करना है ताकि ये जो हैं थोड़ा थोड़ा दूर रहें और अट्रैक्टिव भी लगें इस वीडियो में। अच्छा, तो आपकी थंबनेल जो है वो तकरीबन तैयार हो गई है। इसको हम ज़रा सेट कर लें। बहुत आसान है PixelLab से। अगर आप ANDROID पे चाह रहे हैं कि यार मुझे बहुत ही कोई अट्रैक्टिव थंबनेल बनानी है, ये जो साइज़ है इसको आप जो है ज़्यादा बड़ा नहीं करेगा और ना ही ज़्यादा छोटा करेगा। ज़्यादा बड़ा करेंगे ना तो आप बहुत ही अजीब सा लगेगा। आप 97 96 के आसपास रखें, वीडियो आपकी बेहतर रहेगी, या फिर आप वो जो ऑप्शन है आप उससे भी बड़ा छोटा कर सकते हैं। ये जो पैडिंग का ऑप्शन है, अब मैं पैडिंग का ऑप्शन बताऊं। पैडिंग का ऑप्शन से आप जो है अपनी वीडियोस को की लाइन लंबी करना चाह रहे हैं या एक ही वर्ड एक मतलब नीचे ऊपर करके, जैसे आपकी मर्ज़ी है। अच्छा, ये जो बी है बोल्ड, और इस साइड वाले से इटालियन, और ये जो यू जिसके नीचे लाइन है, अगर मैं ये दबाऊं तो ये देखिए इसके नीचे लाइन आ गई। आई थिंक लाइन जब आप थंबनेल बनाएं तो लाइन इतना यूज़ मत करें, आप बैकग्राउंड यूज़ करें, बैकग्राउंड बहुत ही अट्रैक्टिव लगता है, तो बैकग्राउंड आप ज़रूर यूज़ करें, उससे लाइन आपकी मर्ज़ी है। लेकिन मैं फिर से बोल रहा हूँ, आपका कलर कॉम्बिनेशन अगर अच्छा होगा तो आपकी वीडियो बहुत, आपकी वीडियो की थंबनेल बहुत ही अच्छी लगेगी। अच्छा, तो अब जो है सीन कलर है, आप ये पीछे अपने बैकग्राउंड का कलर चेंज कर सकते हैं, लेकिन अब नहीं करेगा। शुरू में जब आप क्या कहते हैं ये सब चीज़ें आपने नहीं लिखी हो आप तब अपनी वीडियो का क्या कहते हैं ये थंबनेल का कलर चेंज कर सकते हैं जब आप कोई का बैकग्राउंड उठाएँ, वरना अब करेंगे तो आपकी सारी वो लॉस्ट हो जाएगी जो आपने how to make attractive thumbnail using PixelLab, ये डैप का इमोजी, ये PixelLab का इमोजी, ये सब आपका चले। और ये जो ऑप्शन है विग्नेट, आई थिंक ये बहुत ही बहुत ही आला ऑप्शन है कि आपकी वीडियो को बहुत ही इफ़ेक्ट करेगा और आप इससे देख सकते हैं बहुत ही कोई अच्छा सा लग रहा है कि आपकी वीडियो जो है ना, अगर आप इसको इनेबल कर देंगे तो टाइट सी लगी है आपकी वीडियो। तो इस ऑप्शन को भी ज़रूर यूज़ करें क्योंकि ये ऑप्शन भी बहुत ही कोई तगड़ा ऑप्शन है। अच्छा, यहाँ जो ड्रॉ है तो आप यहाँ कुछ भी ड्रॉ कर सकते हैं, मैं कुछ ड्रॉ नहीं कर रहा तो आपकी मर्ज़ी, आपको ड्रॉ करना है ड्रॉ। ये एरो है, अगर आपको किसी चीज़ पे एरो डालना है कि ये देखें इस चीज़ से, तो आप ऐसे एरो डाल सकते हैं, बहुत आसान है। एरो का कलर भी चेंज हो जाएगा, एरो है, पता नहीं एरो के बहुत ढेर सारे साइंस हैं, वो आप देख लेगा। और अच्छा, ये जो है ये भी बहुत एंड चीज़ है इसमें, कोट्स इंग्लिश और फ्रेंच दो ज़बानों में आपके कोट्स देंगे। और यहाँ बहुत से हैं, motivation, success, friendship, happiness, inspiration, positivity, absurd, मतलब इतने आपको इसमें मिलेंगे कि आप कोई सा भी मोटिवेशन कोट उठा लें या, अ, पॉजिटिविटी का कोट उठा लें या कोई सा भी, जैसे मैं एक ये कोट उठा लेता हूँ, देखा ये कोट आ गया। आप कहीं भी इसको सेट करें, कलर वलर वही सारी चीज़ें आपको ये दे देंगे कि आपको कोट कैसे लिखना है। तो बहुत ही आसान है, आप ऐसे कोट भी डाल सकते हैं बहुत आराम से, कोई इतनी मुश्किल की बात नहीं है इसमें। यहाँ से आप अपने चेंज कर सकते हैं, लेकिन अभी नहीं, फिर से मैं आपको बोल रहा हूँ अभी आप चेंज नहीं करें, वरना ये जो ऑप्शन आता है तो अब आप इसको चेंज नहीं कर सकते। फिर जब आपकी पूरी वीडियो हो जाए तो आपको 3 डॉट पे क्लिक करके आपको सेव कर लेनी है।
वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर्स के साथ। इस वीडियो को हेल्पफुल है तो नीचे जाके सब्सक्राइब कर दें और रेड बटन दबा के वाइट कर दें, उसको और साइड पे एक बेल आइकन होगा उसको भी दबा के ऑल पे क्लिक कर दें। और क्या कहते हैं, नीचे कमेंट में आके बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। मैं आपके लिए डेली वीडियोस ला रहा हूँ, तो आप भी मुझे मोटिवेट करके सब्सक्राइब करें नीचे से, और क्या कहते हैं लाइक्स करें, क्योंकि लाइक का एक सीन बना हुआ है कि जो है ना यूट्यूब जो है ना वो लाइक जो है ना कम कर रहा है। मेरी वीडियोज़ पर 9 लाइक चले गए थे, अब 4 लाइक हुआ। तो अगर आपको इस मसले का हल पता है तो आप मुझे बताएं। मैंने वीडियोस देखी हैं, उस उनको भी कुछ मसले का हल नहीं पता चल रहा, तो अगर आपको पता है तो आप ज़रूर नीचे कमेंट में आके बताएं कि इसका हल क्या है। और यहाँ मेरी आ रही होगी प्लेलिस्ट, तो जाके प्लेलिस्ट देखें, और यहाँ मेरी क्या कहते हैं व्लॉग्स की प्लेलिस्ट आ रही होगी, तो डू चेक इट आउट. आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, खुदा हाफिज़।